So welcome to Tarun IAS. जैसा कि जानते हैं कि 30 January 2023 गांधी जी के देहांत अर्थात गांधी जी को गोडसे के द्वारा, Nathuram Godse के द्वारा उन्हें हत्या कर दी गई थी और उसी दिन दिवस के रूप में खास करके शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है। पूरी भारत राष्ट्रपिता को, फादर ऑफ नेशंस को 30 January को श्रद्धांजलि अर्पित करता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री भी राजघाट पर 30 January को गांधी जी को शहीद दिवस पर उन्होंने श्रद्धांजलि दिया। आज हम समझेंगे कि शहीद दिवस के बारे में हम जानेंगे कि गांधी जी के अलावा किन-किन महापुरुषों के देहांत पर शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि गांधी जी के Death anniversary को शहीद दिवस के तौर पर हम मनाते हैं। उसका सिग्निफिकेंस क्या है ये भी हम समझेंगे और हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है ये भी हम समझेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि गांधी जी, जिसे आप फादर ऑफ नेशन कहा जाता है, आप यहां पर हम इस चीजों को समझ सकते हैं कि 30 January 2023 India observe as a martyrs day to Shaheed Diwas to pay tribute to Gandhi ji, all freedom fighter. यहाँ पर फ्रीडम फाइटर की बात अगर कर सकते हैं तो गांधी जी हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? गांधी जी 1917 की अगर हम बात करें, चंपारण आंदोलन से उनकी शुरुआत हुई थी जर्नी। ऐसे बहुत सारे आंदोलन उन्होंने भारतवर्ष के लिए किया, अंग्रेजों के खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी, नॉन वायलेंस लड़ाई लड़ी। खास करके आप देखें तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो या सभी सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, आपकी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हो या क्विट India मूवमेंट हो, गांधी जी का एक बहुत बड़ा योगदान है भारत की स्वतंत्रता में और उस योगदान को भूला नहीं जा सकता है। तो इसी संदर्भ की अगर हम बात करें तो इसके बारे में हम समझेंगे कि आखिर इसका सबसे महत्वपूर्ण क्या है। शहीद दिवस की अगर हम बात करें, रिमेम्बरेंस की बात करें, आपको पता होगा गांधी जी का जन्म, तो गांधी जी का जन्म दो है, जो है 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। गांधी जी का जन्म दिवस के तौर पर हम समझ सकते हैं एक तरीके से मोस्ट इन्फ्लुएंशियल लीडर के तौर पर गांधी जी माने जाते हैं। और गांधी जी के जन्म दिवस को भारत के अंदर में एक तरीके से नेशनल हॉलीडे के तौर पर कंसीडर किया जाता है। भारत के अंदर में कुछ प्रमुख ऐसे हॉलीडे हैं जो राष्ट्रीय तौर पर घोषित किया जाता है, जैसे 2 अक्टूबर गांधी जयंती हुआ, या फिर कह सकते हैं कि साथ साथ में 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्रता दिवस। उन तीनों में महत्वपूर्ण आपका गांधी दिवस भी है आपका, अर्थात गांधी जी के जन्म दिवस भी है ना। तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गांधी जी की जन्म दिवस मनाया जाता है। उसी प्रकार से 1948 में महात्मा गांधी को बिरला हाउस में नई दिल्ली में Nathuram Godse के द्वारा उनकी हत्या कर दी गई थी और उसी हत्या के दिवस के तौर पर एक तरीके से एनिवर्सरी के तौर पर हम शहीद दिवस के तौर पर मनाते हैं। India celebrate Martyrs Day by the paying tribute to Mahatma Gandhi as a Samadhi of Rajghat. Rajghat पर समाधि में उन्हीं पर वहां पर उनका दाह संस्कार किया गया था और उस स्थान को राजघाट के नाम से जाना जाता है। तो हमारे देश के president, vice president, prime minister, defence minister and तीनों सेना के जो चीफ हैं, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, ये सभी लोग फादर ऑफ नेशंस, भारत के राष्ट्रपिता के तौर पर उनके श्रद्धांजलि उनको उन्हें अर्पित करता है और उन्होंने आज इन सभी लोगों ने अर्पित भी किया। अब ये चीज समझने की जरूरत है इसके अलावा, क्योंकि आप सभी लोग गांधी जी के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, उनके सिग्निफिकेंस की बात किया तो जानते हैं कि भाई हमारे लिए गांधी जी इतना महत्वपूर्ण है, बहुत सारे इसके कारण है। चाहे सिर्फ ये नहीं कि गांधी जी इंपॉर्टेंट है सिर्फ नॉन वायलेंस आंदोलन को लेकर, या फिर कह सकते हैं कि भाई स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी बहुत बड़ी योगदान भूमिका रही, बहुत सारे सत्याग्रह की बात किया जाए, पॉलिटिकल इंडिविजुअल्स फ्रीडम की बात किया जाए, स्वराज की बात किया जाए, गांधी जी अपने आप में हमारे राष्ट्र के लिए एक अपने आप में कॉन्सेप्ट है, अपने आप में फिलॉसफी है, एक अपने आप में विचारधारा है। आज भी गांधीयन विचारधारा को सराहा जाता है इस देश के अंदर में, और दो मत के लोग होते हैं, गांधी के विचार को मानने वाले और गांधी के विचार को ना मानने वाले भी इस देश में हैं। परंतु गांधी जी हमारे राष्ट्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। उनके विचार, उनकी जो दृष्टि थी, उनके जो तौर तरीके थे, उनके जीवन यापन थे, वो एक तरीके से भारतवासियों पर एक अमिट छाप छोड़कर गया है, है ना। तो ये गांधी जी हर तरीके से हमारे लिए बहुत ही सिग्निफिकेंस रोल अदा करते हैं। यहां तक कि हम समझेंगे इसके अलावा थोड़ा सा कि गांधी जी के Death anniversary पर हम लोग शहीद दिवस के तौर पर मनाते हैं, लेकिन भारत देश में अन्य ऐसे भी हमारे महापुरुष और शहीद हैं जिनके Death anniversary पर उनको शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है। खास करके आप लोगों ने 23 मार्च को ही भगत सिंह, हमारे शिवराम rajguru और आपके जो सुखदेव थापड़ हैं, इन तीनों इन तीनों को ब्रिटिश के द्वारा लाहौर जेल में उनको फांसी की सजा दी गई थी और उन्हीं के Deth anniversary पर उनको हैंग किया गया था, उनको फांसी की सजा दी गई थी। तो उस दिवस को 23 मार्च को भी भारत जो है शहीद दिवस के तौर पर मनाता है। इसके अलावा कुछ ऐसे राज्य हैं जो अपने राज्य में शहीद दिवस के तौर पर मनाता है। खास करके हम 19 मई की बात करें तो असम में सेलिब्रेट किया जाता है remember of the people who are killed by the state police on the 19 May 1961। 19 मई 1961 के दिन जो है स्टेट पुलिस के द्वारा जो है बहुत सारे असम में लोगों की हत्या कर दी गई थी, मार दिया गया था, क्योंकि वहां पर लोग जो है वहां पर भाषा को लेकर आंदोलन चल रहा था, तो इसीलिए भाषा शहीद दिवस या लैंग्वेज Martyrs डे के तौर पर 19 मई को भी शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इसके अलावा भी अगर हम बात करें, कुछ राज्य ऐसे हैं जो जहां पर शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है, जैसे आपका 13 जुलाई की बात करें, 13 जुलाई में जम्मू कश्मीर, 13 जुलाई की बात है, वहां पर कश्मीर Martyrs डे के तौर पर मनाया जाता है, क्योंकि हरि सिंह जो है कश्मीर के महाराजा हरि सिंह के खिलाफ जो है वहां की जनता लोगों ने प्रोटेस्ट किया था, डेमोन्स्ट्रेट किया था, और वहां पर हरि सिंह के जो सैनिकों ने उनको, उन पर गोलियां चलाई और हत्या कर दिया। तो उस दिवस को भी जम्मू कश्मीर में 13 जुलाई को शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है। 17 नवंबर की बात करें तो उड़ीसा में 17 निमम-, नवंबर को भी फ्रीडम फाइटर लाला लाजपत राय के जो Death anniversary था, उनके Death anniversary पर भी यहां पर मनाया जाता है। आपको पता होगा कि भाई लाला लाजपत राय जो है साइमन कमीशन वापस जाओ के दौरान जो है अंग्रेजों का विरोध कर रहे थे, तो वहां पर एक पुलिस ऑफिसर ने उन पर लाठी बरसाया और उसी चोट के बाद कुछ दिनों के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। तो 17 नवंबर की मृत्यु हुई थी, तो उड़ीसा में ये सेलिब्रेट किया जाता है लाला लाजपत राय के, है ना। उसी प्रकार से 19 नवंबर को झांसी में सेलिब्रेट किया जाता है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के, है ना। तो वहां पर झांसी के अंदर में मार्टियर्स दिवस के तौर पर मनाया जाता है। The day was contributed to all the pass away to revolt of the 1857। फिर वहीं पर हम 24 नवंबर की बात करें, 24 नवंबर में भी martyrs day मनाया जाता है सिख कम्युनिटी में, खास करके सिख कम्युनिटी में इसलिए क्योंकि गुरु तेग बहादुर जो नवे गुरु हुआ करते थे सिख के, Death anniversary पर ये 24 नवंबर को भी शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता था, क्योंकि मुगल इंपेरर जो है आपका औरंगजेब 1675 ईस्वी में उनको, अ, नॉन मुस्लिम के तौर पर या कह सकते हैं उनको लटका दिया था, उनको फांसी दे दिया था। तो इसके आधार पर भी 24 नवंबर को एक तरीके से कह सकते हैं गुरु तेज बहादुर के मृत्यु के दिन या फिर आप कह सकते हैं कि उनके देहांत के दिन भी शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता है। तो शहीद दिवस से ये बहुत सारी चीजें हैं। आप कह सकते हैं कि महात्मा गांधी के तो Death anniversary है, भगत सिंह है, लाला लाजपत राय है, रानी लक्ष्मीबाई हुए, या तो फिर आप जम्मू कश्मीर हुआ, इन सभी में भी शहीद दिवस के तौर पर मनाया जाता। तो ये शहीद दिवस से संबंधित जो आपके कुछ इंफॉर्मेशन थे आर्टिकल के द्वारा जो है आपको बताया गया। तो आशा करता है कि इसमें से कोई भी पॉइंट अगर हो सकता है आपके एग्जाम में अगर आए तो आपके लिए काफी काम आ सकता है, आपको मदद मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही। सो थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में।